हेलो दोस्तो मैं यूज स्वागत करता हूँ आपका एक बार फिर आपके अपने यूटिज चैनल उत्राखन पैलेट्स में तो दोस्तो आज मैं आपको बता हूँगा कि आप बहुत ही कम खर्चे में अपने बर्ट्स के लिए ब्रीडिंग बॉक्स कैसे तयार कर सकते हैं मैं तो अपने बर्ट्स के लिए फिलाल नहीं लगाया हूँ लेकिन आपके लिए एक टिप्स देने के लिए नहीं लगा सकते हैं तो दोस्तो हम टाम जाया ना करता हूँए चलते हैं अपने टॉपिक की और दोस्तों आप यह देख सकते हैं यह एक स्पीकर है यह चोटा ही स्पीकर है यह मुझे 10 रुपा का एक पर आए तो आप यह जाब और फिंच से इसमें ब्रीडियंग बॉक्स बना सकते हैं इसका जाब और फिंच इसके लिए यह जादा बड़ा नहीं ह तो आप कबाले में से ले लें तो दोस्तो मैं इसकी बता जिता हूं क्या-क्या हाइट है दोस्तो जो इसकी लंबाई है वह 8 इंच है और चोड़ाई जो है पांच इंच है और दोस्तो जो इसकी गहराई है वह 4 इंच है दोस्तो इसमें एक प्यर फिंच अराम से ब्ली करेगा तो आप फिंचिस के लिए से लगा सकते हैं और जावा के लिए लगा सकते हैं तो दोस्तों अब हम इसे खोल लेता है कोई जादा प्रावल्म नहीं होने वाली है अब यह देख सकते हैं इसमें जो आपका फिंच होगा विंचिस होंगे आपके अराम से जो है नेस्टिंग कर लेंगी और एक पियर प्रेट के लिए यह काफी अच्छा है और यह काफी बढ़ा भी एक प्यर पिंच प्रावद्द में अराम से ब्रीड करेंगी मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लिस लाइक करें कोमेंट करें और सब्सक्राइब करें इसी तरह हम दूसरे वाले को भी इसी तरह खोड़ लेंगे तो रोस्तों अब हम दूसरे वाले को भी और इसमें दो प्यर अराम से पल जाएंगे और इसमें फिंच दो जो प्यर होंगे वो अराम से बीट करेंगे और जो है कि इसमें अराम से नेश्टिंग भी कर लेंगे आप देख सकते हैं काफी बड़ा है और मैंने इसकी आपको हीटे भी नबा दी तो आप यह देख सकते हैं यह बन चुका है और आपको बस अब करना क्या है थोड़ा साफ कर ले रहा है साफ कर लेना आपको दोस्तों आप कर ले रहा है साफ कर ले रहा है झाल झाल और ओर हम आपने फृंच के लिए अपने केजस में लगा सकती हैं तो दोस्तो आझ केलिए अगर आपको मेरे बीडियो पसंद आयो तो प्लीज just gonna like करें comment करें ,share करें और सब्सक्राइब करेंंहराब आप मेरे यूटियब चैनल पे नय हो और तो दोस्तों कमेंट्स करके दुरू बताना कि यह वीडियो और यह नॉलिज आपको कैसी रही है